तो चलिए दिवाली पे मिठाई ना बने तो ऐसा तो हो नहीं सकता। तो चलिए मैं इस दिवाली पे कौन-कौन सी मिठाई बना रही हूँ आपको दिखाती हूँ। तो मैंने ये बनाया है बूंदी, बहुत आसानी से बनता है, बहुत बढ़िया बनता है, बहुत टेस्टी बनता है। तो एक बार आप ज़रूर बनाइए। और ये है gulab jamun, ये छोटे-छोटे gulab jamun है, आप ज़रूर बनाइए, दिवाली पे सबको बहुत पसंद आएगा। और ये bundi और gulab jamun को मिक्स करके है दिलजानी, दिल जले, आप इसको जो बोलिए, gulab jamun और bundi की mithai आपको जो पसंद हो बोल सकते हैं। ये शादी ब्याह में बहुत बनता है। तो ये मैंने दिवाली स्पेशल रेसिपी शूट की है, तो मैंने जो बनाया है मैं आपको बताती हूँ। तो चलिए बनाते हैं हम। तो पहले bundi बना लेते हैं। तो यहाँ एक कप बेसन है ये, तो ये बाज़ार का ही बेसन ख़रीदा हुआ है। इसमें मैंने वन फोर्थ कप, चौथाई कप चावल का आटा डाला है। और यहाँ हल्दी हम लोग डालेंगे क्योंकि हम लोग को पीला bundi चाहिए, तो हल्दी एक छोटा चम्मच है। तो कलर मैं यहाँ यूज़ नहीं कर रही हूँ। और यहाँ पे हम लोगों को पूरा एक कप पानी लग जा रहा है bundi का घोल तैयार करने में। ये आधा कप है, तो मैं मेरा पूरा एक कप पानी लगा था bundi का घोल तैयार करने में। तो हम लोग थोड़ा-थोड़ा करके ही इसमें पानी डालेंगे ताकि इसमें लम्स ना बने। और इसको अच्छे तरीके से हम लोग पाँच मिनट तक मिक्स करेंगे ताकि हम जब इसके घोल को पानी में डालें ना तो ये ऊपर तैरने लगे पानी के ऊपर, तब हम समझ जाएंगे कि हमारा bundi का घोल तैयार हो गया है। तो इससे bundi बहुत एयरी और बहुत हल्की बनती है, बहुत अच्छी बनती है। तो उसके बाद मैं जो बचा हुआ पानी था ना उसको मैं धीरे-धीरे करके इसमें डाल दूँगी और पानी धीरे-धीरे करके ही डालिएगा। और यहाँ एक कप बेसन में मैंने एक कप पूरा पानी डाली थी यहाँ पे। देखिए हाथ से जब उठाएंगे ना तो ऐसे घोल बहुत आराम से गिरना चाहिए और लगातार गिरना चाहिए, रुक रुक के नहीं। बस यही bundi का ये। तो इतना पानी जो मेरा बचा था ना मैंने इसको बाद में डाल दी थी। तो चलिए देखिए मैं इससे बनाऊंगी, ये कद्दूकस करने वाला है, मैं इसी से bundi बनाऊंगी। तो आप इस झंझरे से भी bundi बना सकते हैं, इससे भी बहुत अच्छा बनता है। आपके पास अगर झारा ना हो तो आप दोनों में से किसी एक से भी bundi बना सकते हैं। तो ये हमारा ऑयल गरम हो रहा है, ये मैं घी ली हूँ, आप तेल भी ले सकते हैं, अनफ्लेवर ऑयल। और यहाँ तेल बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। और देखिए इस तरीके से हम bundi को झारे की मदद से, कद्दूकस की मदद से ऐसे गिराएंगे तो ये बहुत अच्छा इससे bundi बनता है हमारा। तो एक बार इसे ज़रूर बनाइएगा। और गोल गोल और सभी bundi एक समान बनता है। देखिए इस तरीके से जब हमारा सुनहरे रंग का हो जाए bundi तो हम लोग इसको निकाल लेंगे।
और फ्लेम को हमेशा तेज़ आंच पे ही रख के हम लोग इसमें बूंदी डालेंगे। तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। फिर से तेल को बहुत अच्छे से गर्म करके फिर हम लोग बूंदी डालेंगे। तेल का टेम्परेचर कम नहीं होना चाहिए, नहीं तो बूंदी चपटी हो जाएगी। तो ये बहुत जल्दी तल के बन जाती है, तो ध्यान रखना है कि जले नहीं। और जब इसको निकालेंगे तब फ्लेम को हम लोग कम कर देंगे। और ये जो झारा है ना, जो हम लोगों ने कद्दूकस, इसको पोंछ लेंगे या फिर धो के सूखे कपड़े से पोंछ के दोबारा फिर बूंदी बनाइए तो बहुत अच्छा गोल गोल गिरेगा, या फिर हाथ से भी पोंछ सकते हैं। देखिए इस तरीके से। और जब हम लोग बूंदी तलेंगे ना तो फ्लेम को तेज़ ही रखना है। तो ये हमारा बूंदी देखिए कितना बढ़िया बन के तैयार हुआ है। तो आप भी इस तरीके से बनाइए। और मैंने कोई कलर यूज़ नहीं किया है, यहाँ हल्दी पाउडर डाल के ही मैंने इसको पीला रंग का बनाया है। तो देखिए हमारी गोल गोल बूंदी तैयार है। तो चलिए इसके लिए हम लोग चाशनी बना लेते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप चीनी ली हूँ। यहाँ पे मैंने एक कप चीनी लिया है और यहीं पे मैंने एक कप पानी भी लिया है। और यहाँ हम लोग तीन इलायची डाल देंगे। और मैं कूट के इलायची नहीं डाली हूँ, ऐसे ही तोड़ के आप पाउडर भी डाल सकते हैं। तो चलिए इसको हम लोग अब गैस फ्लेम पे चढ़ा देते हैं और इसका चीनी घुलने तक हम लोग इसको बॉयल करेंगे। दो से पाँच मिनट तक आप इसको बॉयल कीजिए। इसका तार का चाशनी नहीं बनाना है, बस चीनी हमारा घुल जाए, तो देखिए चिपचिपा हो जाए तो हमारा चाशनी तैयार है। तो चलिए अब हम लोग चाशनी को आँच से नीचे उतार लेते हैं। और इसमें हमारे देखिए चाशनी तैयार है। कोई भी तार की चाशनी नहीं है, बस हल्का चिपचिपा होना चाहिए। तो चलिए अब इसमें हम लोग सारे बूंदी को डाल देते हैं और अच्छे तरीके से इसको चाशनी में मिक्स करके हम लोग एक घंटे के लिए इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए जब तक हमारा बूंदी रेस्ट कर रहा है हम लोग gulab jamun बना लेते हैं। तो मैं गिट्स के इस पैकेट से gulab jamun बना रही हूँ। ये 200 ग्राम का पैकेट है और इसमें जो प्रोसेस दिया है ना gulab jamun बनाने का, बिल्कुल मैं वही फॉलो कर रही हूँ। और ये एक कप से ज़्यादा है, करीब एक, एक कप और वन फोर्थ कप है। तो ये देखिए इस तरीके का ये होता है, आप लोग भी बनाते होंगे। तो मैं हाथ से इसको अच्छे तरीके से पहले मिक्स कर लूँगी। और जितना इसके पे जो विधि लिखा है ना बनाने का, विधि जो दिया हुआ है मैं उसी तरीके से बना रही हूँ। तो यहाँ वन फोर्थ कप इसमें पानी और दूध यूज़ करने बोला है, तो मैं पानी से बना रही हूँ। तो पर मेरा यहाँ पे चौथाई कप और तीन बड़े चम्मच पानी लगा था। और इसका हम लोग पानी धीरे धीरे डाल के ही हम लोग गूंदेंगे, एक साथ सारा पानी नहीं डाल देंगे। और एक सॉफ्ट सा आटा तैयार करेंगे इसका।
तो वन फोर्थ कप पानी और हम मेरा थ्री टेबल स्पून पानी यहाँ पे लगा था। तो चलिए इसको मैं ढक के दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगी। रेस्ट ज़रूर करने दीजिएगा, उससे बहुत बढ़िया सॉफ्ट गुलाब जामुन बनता है। तो दस मिनट के बाद चलिए हम लोग इसके गुलाब जामुन के आटे को फिर से हाथ से अच्छे तरीके से मसल लेंगे और थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग घी लगा लेंगे हाथ में और आटे को चिकना कर लेंगे, जो मैंने मेरा वीडियो नहीं सूट हो पाया है घी वाला। चलिए इसको गीले कपड़े से ढक के हम लोग साइड रख देते हैं और तब तक हम लोग चाशनी बना लेते हैं, तब तक उसको और रेस्ट करने देते हैं। तो यहाँ पे दो कप और हाफ़ कप मेरा चीनी है, मतलब ढाई कप यहाँ पे चीनी है मेरा। और यहाँ पे मैं पानी डालूँगी तीन कप। तो यहाँ चीनी आप ज़्यादा कर सकते हैं, पैकेट में बहुत ज़्यादा लिखा हुआ था, पर मैं यहाँ चीनी का यूज़ कम कर रही हूँ क्योंकि हम लोग कम मीठा खाते हैं। आप यहाँ एक कप चीनी और बढ़ा सकते हैं। और यहाँ मैं चार इलायची डाल रही हूँ हरी वाली। और यहाँ मैं केसर के दस से पंद्रह धागे डाल रही हूँ और इसको हम लोग आग पे चढ़ा देंगे और इसको हम लोग पाँच मिनट तक बॉयल करेंगे चाशनी को। पाँच मिनट तक बॉयल करने से ये भी चिपचिपा ही इसका चाशनी बनता है, इसकी तार की कोई चाशनी नहीं बनती है। तो आप चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो इससे कम मत कीजिएगा, आप एक कप बढ़ा सकते हैं। तो चलिए अब हमारा जो ये डो था ना, थोड़ा और रेस्ट कर लिया। तो चलिए अब इसको दो भाग में करके मैं इसके छोटे छोटे, बिल्कुल छोटे छोटे गोले बना लूँगी, क्योंकि मैं अंगूरी सा अंगूरी गुलाब जामुन बना रही हूँ, छोटे छोटे साइज़ के, बहुत बड़े साइज़ के नहीं बनाऊँगी। तो ये देखिए इस तरीके से हाथ से ये करके जितना छोटा हो सके उतना छोटा आप गोला बना लीजिए। ये देखिए इस तरीके का। तो चलिए देखिए आधे आटे का मेरा ये बन के तैयार हो गया है बॉल गुलाब जामुन का। तो इसको अब हम लोग तल लेते हैं। और इस टाइम पे जो हम लोग का तेल है ना, बिल्कुल धीमा, बहुत कम गर्म होना चाहिए कि गुलाब जामुन में एक बैग से ऊपर नहीं आए। और फ्लेम को इस समय हम लोग लो रखेंगे। देखिए इसे धीमे धीमे देखिए इस तरह से बुलबुला रहा है ना, बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए। और एक बार में बहुत सारे गुलाब जामुन मत डालिएगा और इसको कलछी से मत हिलाइएगा, कढ़ाई को के दोनों हैंडल को पकड़ के हम लोग इसको हिलाएंगे। और जब ये थोड़ा सा कलर चेंज करेगा ना, तब हम लोग इसमें कलछी लगाएंगे। तो देखिए हमारा गुलाब जामुन गुलाब जामुन के कलर का तैयार हो गया है। जब इस कलर का हो जाए गुलाब जामुन का कलर तो सबको पता है, तो इसको हम लोग टिश्यू पेपर में निकाल लेंगे। तो चलिए हम लोग दूसरी बार भी ये गुलाब जामुन इस तरह से डाल करके निकाल लेते हैं। और फ्लेम को बिल्कुल कम रखना है, गुलाब जामुन धीमे आंच पे ही तलाता है। तो चलिए जब हमारा गुलाब जामुन तल के तैयार हो गया तो इसको हम लोग चाशनी में डाल देते हैं।
और दो घंटे के लिए हम लोग रेस्ट करने देंगे। तो ये हमारा जो आधे आटे का गुलाब जामुन था ना, वो भी बन के तैयार हो गया है। तो इसको भी हम लोग टिश्यू पेपर पे निकाल देते हैं। तो चलिए इसमें हम लोग इसको डाल देते हैं और ये दोनों को इकट्ठे हम लोग कम से कम दो घंटा गुलाब जामुन को रेस्ट करना चाहिए। और अगर चार पाँच घंटे रेस्ट करने देते हैं ना तो ये बहुत अच्छा बनेगा। तो चलिए फिर दिवाली की ये दोनों मिठाई हम लोगों की तैयार है। ये हमारी बूंदी रेडी है खाने के लिए। देखिए कितना अच्छा बना है, बहुत बढ़िया बना है। तो एक बार मेरे तरीके से भी आप बूंदी बनाइए। और फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी आपको थोड़ी भी अच्छी लगती है ना, थोड़ी सी भी, तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए मेरी ये रेसिपी कैसी बनी थी। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मैंने वीडियो को बहुत छोटा करने की कोशिश की हूँ और मैंने इसमें तीन रेसिपी बताई है। तो ये हमारा बूंदी रेडी है खाने के लिए। तो चलिए हमारा गुलाब जामुन का क्या हाल है देखते हैं। तो कुछ घंटों के बाद देखिए हमारा गुलाब जामुन भी खाने के लिए रेडी है। ये देखिए कितना बढ़िया बना है ये। तो आप भी इस तरीके से बनाइए गुलाब जामुन। तो चलिए मैं इसको एक बड़े बर्तन में डाल लेती हूँ। देखिए कितना बढ़िया बन के तैयार हुआ है और इसमें पूरा रस भी घुस गया है। देखिए मैं कट करके दिखा रही हूँ, ये देखिए। तो ये गुलाब जामुन हमारा तैयार है। तो बनाइए दिवाली पे आप इस तरीके से गुलाब जामुन। तो चलिए अब तीसरी मिठाई हम लोग दिल जानी दिल जले, आप क्या बोलते हैं इसको पता नहीं है, आपके एरिया में क्या बोलते हैं हमें बताइएगा। हमारे यहाँ इधर दिल जानी इसको बोलते हैं। ये शादी ब्याह में खूब बनता है। तो इसमें मैंने पहले एक बर्तन में बूंदी फैला दी हूँ, फिर उसके ऊपर ढेर सारा गुलाब जामुन फैला दूँगी, फिर से मैं बूंदी इसके ऊपर डाल दूँगी और फिर से इसके ऊपर ढेर सारा गुलाब जामुन डाल दूँगी और फिर से बूंदी थोड़ा सा इसके ऊपर डाल देंगे हम लोग और गुलाब जामुन डाल करके इसको सर्व करेंगे। तो मैं चांदी का वर्क लगा रही हूँ ऐसे ही अच्छा दिखने के लिए, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। पर्सनली मुझे भी नहीं पसंद है चांदी का वर्क, पर अच्छा लगने के लिए। और इसको पिस्ता बादाम से सजा करके सर्व कीजिए और इस दिवाली ज़रूर बनाइए ये मिठाई और मुझे कमेंट करके बताइए कैसी बनी थी। और आप सबों को दिवाली की बहुत बहुत मुबारकबाद और अच्छे से दिवाली सेलिब्रेट करिए, सेफ दिवाली मनाइए और खाइए पीजिए, खुश रहिए। Thanks for watching.